Hello friends, आप सबका AR CLASS TIME में welcome है। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक interior of earth है, जो सिलेबस एग्ज़ाम्स और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। हर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में इस टॉपिक से अक्सर क्वेश्चंस देखने को मिलता है। अर्थ का इंटीरियर पार्ट कैसा है, इसमें कितने लेयर्स हैं, अंदर का टेम्परेचर कितना है, क्रस्ट क्या है, मेंटल किसे कहते हैं, कोर किसे कहा जाता है, अर्थ की डेंसिटी कितनी है, क्रस्ट से कोर की दूरी कितनी है, इंटीरियर ऑफ अर्थ का पता कैसे चलता है, लिथोस्फीयर क्या है, एस्थेनोस्फीयर क्या है और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड कहाँ है। तो फ्रेंड्स, अर्थ से रिलेटेड सभी इम्पोर्टेंट नॉलेज के लिए आज हम लोग इंटीरियर ऑफ अर्थ को अच्छी तरह समझेंगे। हम सब जानते हैं कि अर्थ पर mountain, plateau, plain, river, lake, oceans के अलावे बहुत सारी फीचर्स मौजूद हैं और ये सब अर्थ के ऊपरी परत पर वाक़ है जो सॉलिड है। लेकिन जब वॉल्केनो फटता है तो इससे पिघले हुए मादे, राख, गैस और धुआं सभी दहकते हुए आग की शक्ल में ज़मीन के अंदरूनी हिस्सा से बाहर निकल आता है। इससे साफ पता चलता है कि ज़मीन का अंदरूनी हिस्सा में आज भी आग का ज़ख़ीरा मौजूद है, जो अंदरूनी चट्टान को भी पिघलाकर लिक्विड बना देती है, जिसे मैग्मा कहा जाता है। और यही पिघलता हुआ मैग्मा जब ज़मीन के किसी कमज़ोर हिस्सा को फाड़ कर वॉल्केनिक इरप्शन के वक्त लिक्विड हालत में अर्थ के ऊपरी हिस्सा पर आ जाता है तो लावा कहलाता है और इसी लावा से वॉल्केनिक माउंटेन और वॉल्केनिक रॉक्स बनते हैं। फ्रेंड्स, अर्थ के ऊपरी हिस्सा से अंदरूनी हिस्सा तक तीन लेयर्स यानी तीन परत हैं। सबसे ऊपर सॉलिड पार्ट, जिस पर इंसान समेत तमाम जानदार, पेड़ पौधे, नदियाँ, पहाड़ वगैरह मौजूद हैं, क्रस्ट कहलाता है। और सबसे अंदरूनी हिस्सा को कोर कहा जाता है, जबकि क्रस्ट और कोर के बीच मेंटल परत है।
फ्रेंड्स, क्रस्ट की औसत मोटाई 30 किलोमीटर है, क्योंकि यह समंदरी हिस्सा में इसकी मोटाई 5 किलोमीटर और लैंडेड एरिया यानी खुश्की वाली ज़मीन पर इसकी मोटाई 60 से पैंसठ किलोमीटर तक होता है। इसीलिए क्रस्ट की औसत मोटाई 30 किलोमीटर माना जाता है। मेंटल की मोटाई 2900 किलोमीटर है और कोर की मोटाई 2900 किलोमीटर से 6370 किलोमीटर, या आसानी के लिए हम कोर की मोटाई को 3500 किलोमीटर भी मान सकते हैं। क्रस्ट की डेंसिटी 2.7 यानी 2.7 से 2.9 ग्राम फी क्यूबिक सेंटीमीटर है। मेंटल की डेंसिटी 3.0 से 5.0 ग्राम फी क्यूबिक सेंटीमीटर और कोर की डेंसिटी 5.1 से 17.0 ग्राम फी क्यूबिक सेंटीमीटर है। क्रस्ट का एवरेज टेम्परेचर 1000 डिग्री सेंटीग्रेड है। मेंटल का एवरेज टेम्परेचर 3500 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि कोर का एवरेज टेम्परेचर 5000 डिग्री सेंटीग्रेड है। ज़मीन की ऊपरी हिस्सा से हर 33 मीटर की गहराई में एक डिग्री टेम्परेचर बढ़ता है। क्रस्ट में सिलिकॉन और एल्यूमिनियम पाया जाता है, इसलिए यह सयाल लेयर भी कहलाता है। मेंटल में सिलिकॉन और मैग्नीशियम का कंपोजिशन है, इसलिए इसे सीमा लेयर कहा जाता है, जबकि कोर में निकिल और फेरस का कंपोजिशन है, इसलिए इसे नीफे लेयर भी कहते हैं। Some notable facts of interior of earth. Friends, mantle के दो हिस्से हैं। नंबर एक, अपर मेंटल, जिसे क्रोफे सीमा भी कहा जाता है, क्योंकि इस परत में क्रोमियम, फेरस, सिलिकॉन और मैग्नीशियम पाया जाता है। इसकी मोटाई तकरीबन 700 किलोमीटर है। नंबर टू, लोअर मेंटल, जिसे नीफे सीमा भी कहते हैं, क्योंकि इस परत में निकिल, फेरस, सिलिकॉन और मैग्नीशियम मिलता है। इसकी मोटाई 700 किलोमीटर से 2900 किलोमीटर है। कोर के भी दो हिस्से हैं। नंबर एक, आउटर कोर, जिसकी मोटाई 2900 किलोमीटर से 5100 किलोमीटर है।
यही इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड है और यहीं से अर्थ की मैग्नेटिक पावर यानी फोर्स ऑफ ग्रेविटी पैदा होता है। क्रस्ट और अपर मेंटल के ऊपरी हिस्सा को एक साथ मिलाकर लिथोस्फीयर बनता है, जिसकी मोटाई 100 किलोमीटर है, जबकि क्रस्ट का निचला हिस्सा और मेंटल का ऊपरी हिस्सा को एक साथ मिलाकर एस्थेनोस्फीयर कहा जाता है। एस्थेनोस्फीयर ग्रीक वर्ड है जिसका मतलब वीक लेयर यानी कमज़ोर परत होता है। फ्रेंड्स, हमारी दुआ और नेक ख्वाहिशात हमेशा आपके साथ है। पढ़ते रहो, बढ़ते रहो। इसी तरह की लेटेस्ट नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए इस वीडियो को लाइक करके कमेंट्स करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारा हर नया वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। Thank you. तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।